तो फाइनली आज हम बात करने वाले बेंटन उनिवर्स के काफी यूनिक टोपिक के बारे में आप लोगों ने काफी बार ये सोचा होगा कि बेंटन के पास इतने सारे उड़ने वाले एलियन हैं जिनकी फ्लाइंग पावर का यूज करके बेंटन एक जगह से दूसरी जगह पेंटन पर काफी ज़ल्दी ट्रेवल कर पाता हैं लेकिन क्या आप लोगों ने कभी शोचे हैं कि इन सारे इलिन में बेंटन के टोफ फाइव ऐसे कोन से एलिन हैं जो कि बेंटन के बेस्ट फ्लाइब करने वाले एलियन में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोज देखने को मिलती रहें तो टाइम को बैशना करते हैं जल्दी से आज की मारी इस ओसम वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो नंबर फाइड पर हमारी पास यहां पर क्रोमा स्टॉन जिसकी फर्स्ट अपैर्स हमें बैंटन एलिन वर्स में देखने को मिली थी और या बैंटन का काफ़ी थे ओसक यह दिखने को मिला अप्र denial Alien Force में हमें देखने को मिला था Chroma Stone की Secret वाले Episode में कि Bennton की जो Chroma Stone है वो Fly भी कर सकता है और इतना ही नहीं गाइस हमें देखने को मिला था Benton Alien Force में कि ठोड़े ही टाइम में Chroma Stone अर्थ से Fly करके Petropia पर पहुंच गया था और ये Benton का काफी unique Fly करने वाला Alien अगर हम बात करें नंबर फॉर की तो हमारे पास यहां पर बिक्चिल बिक्चिल बेंटन का एक ऐसा एलिन था जिसकी फर्स्ट अपेरंस हमें बेंटन एलिन फोर्स में देखने को मिली थी अगर इसकी पावर अबिलेटी इसकी बात कर ली जाए तो बिक्चिल की जो बोड़ी यह बिक्चिल उसे intangible कर सकता है बिल्कुल ghost freak के जैसे लेकिन अगर इसकी intangible body को कोई छोने की कोशिश करता है उस time पे guys इसको छोने वाला पूरी तरह से ice में जम जाता है इतना ही नहीं guys हमें बिक्चिल के पास ice attack करने की power देखने को मिली थी यह अपने mouth और हातों से ice attack कर सक और यह बेंटन का काफी unique fly करने वाला alien है क्योंकि guys बिक्चिल सिर्फ अर्थ पर ही नहीं बलकि space में भी fly कर सकता है काफी यह स्पीड से और space में इसको कोई फरक नहीं पड़ता इसको oxygen की बिल्कुल भी ज़रुत नहीं पड़ती नमबर थ्री पे हमारे पास यहाँ पे NRG यह हमें first time बेंटन ultimate aliens में देखने को मिला था जब अगर अगर ने 5 aliens की power को absorb करने के लिए 5 aliens को पकड़ा था NRG का DNA बेंट को उन 5 aliens में ही मिला था NRG की power abilities की बात करें तो NRG के पास अपने काफी strong armor है जिसको destroy करना लगबग ना मून कीन है लेकिन अगर उससे कोई destroy कर देता है तो NRG जब armor से भार आता है उस time पे उसका power level और भी ज़्यादा बढ़ जाता है ये काफी ज़्यादा energy के absorb कर सकता है उस energy का attack के तोर पे release भी कर सकता है और nuclear attack भी कर सकता है और NRG काफी तेजी से fly कर सकता है और इस space में भी fly कर सकता है और इसको oxygen की बिल्कुल भी ज़रूत नहीं पड़ती अब बात करें नमबर टू की तो हमारे पास यहां पे जट्रे जट्रे बेंटन का एक ऐसा alien है जो पहली बार हमें बेंटन alien force में देखने को मिला था अगर इसकी power ability की बात करें तो जट्रे अपनी eye और tail से laser fire कर सकता है और इसकी flank speed काफी ज़्यादा है ये अर्थ पे survive कर सकत साथ में गाइस अगर बेंट को कभी भी space travel करना है उस टाइम पर जट्रे का यूज करके बेंटन space travel भी कर सकता है और यह चीज़ हमें बेंटन alien force में देखने को मिली थी जहां पर गाइस बेंटन ने बेंटन जट्रे का यूज करके azmat के पास गया था उसके planet पे और जट्रे कुछ ही मिंटों में azmat के planet पे पहुंच गया था तो आप लोग सोची सकते हो कि जट्रे कितनी fast fly करता है अब बात करते हैं नंबर वन के बारे में लेकिन यहां पे ट्विस्ट है जैसे कि हमें बेंटन की सीरीज में बेंट के पास कई सारे fly करने वाले alien देखने को मिले थे और बेंटन के ऐसे कई सारे fans है जिनको flying aliens के बारे में अच्छी खासी knowledge है तो मैं यहां पे आप लोग को नहीं बताऊंगा कि number one पे कौन सा alien है आप लोग मुझे comment करके बताईए कि आपको क्या लगता है number one पे बेंटन का कौन सा alien होना चाहिए जो कि काफी अच्छे से fly करता तो जल्दी से अपने coding नीचे comment करके मुझे बता देना कि बेंटन का ऐसा कौन सा fly करने वाला alien है जो कि number one की portion को deserve करता है तो आज की हमारी ये वाली वीडियो यहीं तक थी अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छे लगया तो वीडियो को like करके हमारे इस चैनल को subscribe कर ल okay now